नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। झारखंड में कोरोना ब्लास्ट, एक दिन में चार सौ बयासी नए मामले, एक्टिव केस 1300 के पार। झारखंड में एक बार फिर कोरोना ब्लास्ट हुआ है। बता दें, गुरुवार को पूरे राज्य में चार सौ बयासी नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। इसमें सबसे अधिक 246 संक्रमित रांची में मिले हैं। वहीं एक कोरोना संक्रमित की मौत भी हुई है। बता दें, राज्य में कोरोना एक्टिव केस की संख्या 1300 के पार हो गया है। गुरुवार को झारखंड में कोरोना के चार सौ बयासी नए मामले मिले हैं। इसमें रांची से 246, वहीं कोडरमा से छप्पन, पूर्वी सिंहभूम से बयालीस, बोकारो से उनतीस, धनबाद से अट्ठाईस, hazaribagh से अठारह, देवघर से तेरह, पलामू में सात और सरायकेला खरसावां जिला में दो संक्रमित मिले हैं। बता दें, राज्य में कोरोना विस्फोट होने के बाद एक्टिव केस की संख्या तेरह सौ के पार हो गई है, जबकि रांची में एक्टिव केस की संख्या पाँच सौ चौंसठ पहुँच गई है। बता दें कि झारखंड में पिछले कुछ दिनों से कोरोना संक्रमितों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। बुधवार को राज्य में तीन सौ चौवालीस नए कोरोना संक्रमित मिले थे। रांची और आसपास के इलाकों में गुरुवार से घना कोहरा छाया हुआ है। वहीं न्यूनतम तापमान में तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस की कमी आ सकती है। बता दें, उत्तर भारत में लगातार बर्फबारी का असर झारखंड पर पड़ेगा। इकतीस दिसंबर से मौसम तो साफ हो जाएगा, लेकिन लोगों को सुबह में ही घना कोहरा और बर्फीली हवा चलने के कारण शीतलहर की प्रकोप से परेशानी हो सकती है। बता दें, पश्चिमी विक्षोभ के कारण पिछले 24 घंटे में राज्य के लगभग सभी इलाकों में बारिश हुई है। सबसे अधिक बारिश चास के बोकारो में हुई। इकतीस दिसंबर को झारखंड में बंद रहेगी कपड़ा दुकानें। जीएसटी के दरों में प्रस्तावित बढ़ोतरी के विरोध में झारखंड के कपड़ा दुकानें बंद रहेंगी। बता दें, इसको लेकर झारखंड थोक वस्त्र विक्रेता संघ ने इकतीस दिसंबर को सांकेतिक हड़ताल का निर्णय लिया है। राज्य के सभी होजरी, रेडीमेड वस्त्र व्यवसाय से जुड़े सभी रिटेलर, होलसेलर दिन के 12 बजे तक अपने अपने प्रतिष्ठान बंद रखेंगे। वहीं पूरे दिन वस्त्र व्यवसायी प्रतिष्ठान के सहयोगी और कर्मचारी विरोध में काला बिला लगाकर रखेंगे। इसके बाद राज्य के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव से मिलकर केंद्र सरकार द्वारा थोपे जा रहे जीएसटी के बढ़ी दरों को कम कराने का आग्रह करेंगे। बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा कपड़े पर जनवरी माह से जीएसटी की दर पाँच फीसदी से बढ़ाकर बारह फीसदी किए जाने के निर्णय का विरोध पूरे देश के वस्त्र रेडीमेड व्यापारियों और संगठनों द्वारा किया जा रहा है। नवनियुक्त शिक्षकों को नए वर्ष पर मिलेगा शिक्षा विभाग का तोहफा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि शिक्षकों का पदस्थापना उनके गृह जिलों में किया जाएगा। उनके अनुसार एक माह में इसके लिए आवश्यक प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। उन्होंने इसमें महिला शिक्षकों को प्राथमिकता देने की बात कही है। बता दें कि राज्य के शिक्षक लगातार अपने गृह जिला में तबादला की मांग कर रहे हैं। इसे लेकर सैकड़ों आवेदन विभाग में पड़े हुए हैं। खासकर नवनियुक्त प्राथमिक शिक्षक इसकी लगातार मांग कर रहे हैं। हालाँकि इसमें भाषा का पेच है, क्योंकि इनकी नियुक्ति भाषा के आधार पर जिला स्तर पर ही हुई थी।
नए साल पर अग्निशमन कर्मी और गृह रक्षकों को मिलेगा तोहफा। झारखंड में पिछले तीन महीने से बंद पड़े गृह रक्षकों व अग्निशमन कर्मियों के वेतन की निकासी अगले माह जनवरी महीने से शुरू हो जाएगी। बता दें, वेतन निकासी आदि के लिए केंद्रीय प्रशिक्षण संस्थान धुरवा के मुख्य अनुदेशक अशोक कुमार को अपने कार्यों के अतिरिक्त व्ययन पदाधिकारी का अतिरिक्त प्रभार दिया गया। अस्थायी व्ययन पदाधिकारी की नियुक्ति होने तक अशोक कुमार राज्य के गृह रक्षकों व अग्निशमन कर्मियों के वेतन निकासी का भी कार्य देखेंगे। गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने इससे संबंधित अधिसूचना जारी कर दी है। 15 से 18 वर्ष के बच्चों के लिए टीकाकरण की तैयारी पूरी। राज्य में 15 से 18 वर्ष आयु के किशोरों के टीकाकरण की तैयारी तेज हो गई है। किशोर टीकाकरण के लिए शनिवार से कोविन पोर्टल पर अपना पंजीकरण करा सकेंगे। बता दें, तीन जनवरी से राज्य के सभी जिलों में एक साथ इसका टीकाकरण शुरू होगा। अभी तक के निर्णय के अनुसार 15 से 18 वर्ष आयु वर्ग के टीकाकरण चुनिंदा स्कूलों में होगा। इसके लिए स्कूलों के क्लस्टर बनाए जा रहे हैं, जहां जिला प्रशासन की टीम पहुंचकर संबंधित आयु वर्ग के किशोरों को टीका लगाएगी। बताते चले कि किशोरों को कोवैक्सीन की ही डोज लगाई जाएगी। यह वैक्सीन वही होगी जो वयस्कों को लगाई जा रही। झारखंड पुलिस खरीदने जा रही है नौ बेल्जियन शेफर्ड व तेरह लेब्राडोर स्वान। झारखंड पुलिस अपने श्वान दस्ता को और मजबूत करने जा रही है। बता दें, नौ बेल्जियन शेफर्ड व तेरह लेब्राडोर स्वान यानी कुल बाईस श्वान खरीदने की तैयारी में है। इसके लिए गुरुवार को टेंडर भरने की प्रक्रिया पूरी हो गई है। अब आगामी सत्रह जनवरी को टेंडर खुलेगा, जिसके बाद श्वान खरीदा जाएगा। बता दें, झारखंड पुलिस के पास वर्तमान में सोलह श्वान है, जो विभिन्न जिलों में कार्यरत है। अतिरिक्त बाईस श्वान के साथ झारखंड पुलिस के पास कुल अड़तीस श्वान हो जाएँगे। बता दें, झारखंड में नक्सल विरोधी अभियान के लिए श्वान की कमी महसूस की जा रही थी। कुछ श्वान की उम्र ज़्यादा हो चुकी है। पूर्व में भी श्वान खरीदने के लिए टेंडर जारी किए गए थे। विगत दो वर्षों से कोरोना वायरस के संक्रमण व अन्य तकनीकी कारणों से श्वान की खरीदारी नहीं हो सकी थी। झारखंड में फ्लाई ऐश ईंट बनाने वाली सौ इकाई की होगी स्थापना। झारखंड में फ्लाई ऐश ब्रिक ईंट बनाने वाली सौ इकाई स्थापना की जाएगी। बता दें, पहले चरण में विभिन्न जिलों में बारह इकाइयों की स्थापना होगी। सरकार ने यह निर्णय पर्यावरण की रक्षा के प्रति अपनी ज़िम्मेदारी को मद्देनजर रखते हुए लिया है। राज्य के विभिन्न थर्मल पावर प्लांटों को इस योजना से जोड़ा जाएगा ताकि वहाँ से निकलने वाली फ्लाई ऐश उत्पादन इकाइयों को आसानी से उपलब्ध हो सके। बता दें, राज्य में फ्लाई ऐश की ढुलाई और उपलब्धता को लेकर पिछले दिन उत्पादन इकाइयों में समस्या देखी गई थी। उल्लेखनीय है कि फ्लाई ऐश ईंट साधारण मिट्टी से बनी ईंट से वज़न में हल्की होती है। इसे बनाने में पानी की खपत साधारण ईंट की तुलना में आधी होती है। इसके अलावा ढुलाई के दौरान फ्लाई ऐश ईंट में क्षति भी बहुत कम होती है।
जेबीवीएनएल के राजस्व में बढ़ोतरी। झारखंड बिजली वितरण निगम के दिसंबर के राजस्व में बढ़ोतरी हुई है। पिछले महीने करीब 250 करोड़ रुपए की वसूली हुई थी, जो इस माह 30 दिसंबर तक 336 करोड़ रुपए पहुँच गया। बता दें, यह पिछले महीने से छियासी करोड़ से अधिक है। जेबीएनएल ने राजस्व में बढ़ोतरी के लिए सख्ती भी बरती है। ऊर्जा मित्रों को हटाने और कई जूनियर इंजीनियरों के खिलाफ कार्रवाई हुई है। ऊर्जा सचिव ने राजस्व वसूली, बिजली की गुणवत्ता आपूर्ति में बेहतर प्रदर्शन नहीं करने वाले पदाधिकारियों और अभियंताओं के खिलाफ कार्रवाई का निर्देश दे रखा है। झारखंड में एक बार फिर कोरोना के केस बढ़ने लगे हैं। बता दें, झारखंड में चार सौ बयासी नए केस मिले हैं, जबकि एक मरीज की मौत भी हुई है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तेरह सौ के पार है। बता दें, भारत में पंद्रह हजार दो सौ सोलह नए केस मिले हैं, जबकि पचहत्तर सौ छब्बीस मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या नब्बे हजार एक सौ चार तक पहुँच गई है। जोन्हा फॉल को नो प्लास्टिक जोन बनाने के लिए स्वच्छता अभियान। आजसू कार्यकर्ताओं ने ग्रामीणों, पर्यटक मित्रों और दुकानदारों के साथ मिलकर जोन्हा फॉल और उसके आसपास के क्षेत्रों में स्वच्छता अभियान चलाया। नो प्लास्टिक जोन को लेकर दुकानदारों को जागरूक किया। बता दें, जोन्हा में सिल्ली विधायक सुदेश महतो ने लोगों से थर्मोकोल और प्लास्टिक से बने प्लेट, ग्लास तथा पैकेट का उपयोग नहीं करने की अपील की। साफ सफाई में विजय उरांव, धर्मनाथ शामिल हुए। बता दें, पर्यटक मित्रों के साथ बैठक कर नौ वर्ष के मौके पर विधि व्यवस्थाएँ बनाए रखने पर चर्चा भी की। गोड्डा के लोग भैंस बकरी बेचकर चुका रहे बिजली बिल। झारखंड के गोड्डा जिले में इन दिनों अजीबोगरीब स्थिति उत्पन्न हो गई है। दरअसल यहाँ लोगों को बिजली जमा करने के लिए अपनी भैंस और बकरी तक बेचनी पड़ रही है। बता दें, झारखंड में इन दिनों बिजली ऋण माफी योजना चल रही है, जिसके तहत सरकार 31 मई 2021 तक के बिल का ब्याज माफ कर रही है। कई महीनों से चल रहे इस योजना में लगातार ग्रामीण बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। बता दें, 31 दिसंबर को ऋण माफी की अंतिम तिथि निर्धारित की गई है, जिस वजह से बिजली ऑफिस में लगातार लोगों की भीड़ देखने को मिल रही है। हालाँकि इससे पहले ऋण माफी की अंतिम तिथि 15 दिसंबर तक थी। देवघर एम्स में जल्द खुलेगा नया पुलिस थाना। देवघर स्थित देवीपुर प्रखंड में बन रहे एम्स परिसर में जिला का नया पुलिस थाना बनेगा। इसको लेकर सरकार के निर्देश के बाद पुलिस मुख्यालय से मंजूरी मिल गई है। नया थाना एम्स कैंपस की जमीन पर बनेगा। देवीपुर इंडस्ट्रियल एरिया के 236 एकड़ जमीन में बन रहे एम्स के निर्माण की लागत करीब सात सौ छिहत्तर करोड़ रुपए होंगे। बता दें, 750 से बढ़ाकर 3000 बेड वाला एम्स एक मिनी शहर में तब्दील होने जा रहा है। यह जानकारी एसपी धनंजय कुमार सिंह ने दी है।
नए साल पर बाबा बैद्यनाथ के दर्शन के लिए गाइडलाइन जारी। नए साल के आगमन को लेकर देवघर जिला प्रशासन तैयारियों में जुट गया है। बता दें, नए साल के अवसर पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु बाबा बैद्यनाथ की पूजा अर्चना करने के लिए बाबा धाम पहुँचते हैं। 31 दिसंबर और 1 जनवरी को स्थानीय श्रद्धालुओं के साथ साथ बाहर से भी भक्तगण देवघर पहुंचकर भोलेनाथ के दर्शन करते हैं। ऐसे में लोगों की भारी भीड़ के मद्देनजर 60 पॉइंट पर पुलिस बलों की प्रतिनियुक्ति की गई है। तैयारियों का निरीक्षण करने पहुँचे देवघर एसडीओ दिनेश कुमार यादव, नगर निगम आयुक्त शैलेंद्र कुमार लाल सहित अन्य पुलिस वालों के द्वारा मंदिर के आसपास अतिक्रमण भी हटाया गया ताकि श्रद्धालु सरलतापूर्वक मंदिर के द्वार तक पहुँच सके। डीजल मोबिल चोरी करने वाले इंटर स्टेट गिरोह के छह सदस्य गिरफ्तार। रांची के नामकुम थाना पुलिस को लाइन होटलों में खड़ी ट्रकों से डीजल एवं मोबिल चोरी करने वाले इंटर स्टेट गिरोह के छह सदस्यों को पकड़ने में सफलता मिली है। बता दें, सभी खड़े ट्रकों के बगल में अपनी ट्रक लगाकर डीजल टंकी का लॉक तोड़कर ट्रक की टंकी में भरते थे एवं दूसरी जगह जाकर गैलन में रखते थे। गिरफ्तार लोगों में पाँच मध्य प्रदेश एवं एक रांची का है। बता दें, पाँचों युवक नगड़ी थाना क्षेत्र के सपारोम में एतवा बाड़ो उर्फ प्रभु उरांव के घर पर किराए पर रहते थे। गुमला के पिकनिक स्थानों में मिलेगी सुरक्षा, परेशानी में पुलिस को करे कॉल। नए साल को लेकर पिकनिक स्पॉटों पर लोगों की भीड़ उमड़ने लगी है। बता दें, गुमला जिले के सभी बारह प्रखंडों में स्थित पिकनिक स्पॉट में पुलिस की सुरक्षा रहेगी। एसपी डॉक्टर एहतेशाम बकारिब ने सभी थाना प्रभारियों को पिकनिक स्पॉटों में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम करने का दिशा निर्देश दिया है। पिकनिक मनाने के दौरान अगर कोई किसी प्रकार की मुसीबत में फंसता है तो ऐसे लोग पुलिस से मदद ले सकते हैं। इनके लिए गुमला के एसपी ने जिले के सभी पुलिस पदाधिकारियों का मोबाइल नंबर जारी किया है, जिससे मुसीबत होने पर तुरंत पुलिस के नंबर पर कॉल कर मदद मांगी जा सके। चिकित्सकों की नियुक्ति प्रक्रिया में बदलाव, जेपीएससी के सुझाव पर स्वास्थ्य विभाग सहमत। झारखंड लोक सेवा आयोग राज्य के सरकारी अस्पतालों व स्वास्थ्य केंद्रों में चिकित्सा पदाधिकारियों की नियुक्ति बिना साक्षात्कार के करने के पक्ष में नहीं है। बता दें, आयोग ने स्वास्थ्य विभाग द्वारा बिना साक्षात्कार नियुक्ति को लेकर मांगे गए अनुमोदन पर कहा कि बिना साक्षात्कार नियुक्ति करना ठीक नहीं होगा। आयोग ने कम से कम पंद्रह अंकों का साक्षात्कार अनिवार्य करने की अनुशंसा स्वास्थ्य विभाग से की है। स्वास्थ्य विभाग ने भी अब इस पर सहमत होते हुए नियमावली में संशोधन का प्रस्ताव कैबिनेट को भेजने का निर्णय लिया है। झारखंड के वकीलों को नए साल पर मिलेगा बार काउंसिल का तोहफा। झारखंड स्टेट बार काउंसिल की ओर से अधिवक्ताओं को मिलने वाले पेंशन को सात हजार से बढ़ाकर दस हजार किया जाएगा। इस पर बार काउंसिल की बैठक में सहमति बन गई है। हालाँकि इसके लिए काउंसिल अपने वित्तीय भार की समीक्षा करेगी, उसके बाद इसे लागू किया जाएगा। बता दें, इस प्रक्रिया में एक माह लग सकता है। बार काउंसिल के चेयरमैन राजेंद्र कृष्ण ने कहा कि इसके लिए एक कमेटी का गठन किया जाएगा।
जो बार काउंसिल के वित्तीय प्रबंधन की समीक्षा करेगी ताकि अधिवक्ताओं को दस हजार रुपये प्रति माह पेंशन मिल सके। झारखंड के चावल की विदेशों में मांग। झारखंड का 2200 टन चावल विदेश भेजा जाएगा। बता दें, राज्य को विदेशों से I R चौंसठ वेराइटी के चावल का ऑर्डर मिला है। इसे दुबई समेत अन्य अफ्रीकी देशों में निर्यात किया जाएगा। यह हल्दिया, पारादीप और विशाखापट्टनम से जल मार्ग से भेजा जाएगा। बता दें, लॉकडाउन के समय भी बाजार समिति रांची की ओर से किसानों द्वारा उत्पादित सब्जियों को कोलकाता होते हुए एयरपोर्ट से कार्गो के माध्यम से दुबई निर्यात किया गया था। सब्जियों का निर्यात एग्रो एक्सपर्ट कृषि निर्यातक ऑल सीजन फार्म्स फ्रेश ने किया था। इसमें रांची बाजार समिति ने प्रयास किया था। इसी एजेंसी के माध्यम से फिर चावल आपूर्ति का आदेश मिला है। इसके लिए बाजार समिति रांची के पणन सचिव अभिषेक आनंद और ऑल सीजन फार्म के निदेशक अब्दुल हमीद खान लगातार अन्य देशों के साथ संपर्क में थे। कक्षा नौवीं और दसवीं के तीन लाख छात्रों के बैंक खाते में जाएगा किताब का पैसा। झारखंड राज्य के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले तीन लाख छात्रों को इस वर्ष किताब के बदले राशि दी जाएगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी है। बता दें, सभी जिलों से इस संबंध में जानकारी मांगी गई है। राज्य में अब तक कक्षा एक से आठ तक के सभी विद्यार्थी एवं कक्षा नौ व दस की छात्राओं को किताब दी जाती है। बता दें, कक्षा एक से आठ तक की किताब का साठ फीसदी राशि केंद्र सरकार व चालीस फीसदी राशि राज्य सरकार द्वारा दी जाती है। कक्षा नौ व दस के विद्यार्थियों की किताब की पूरी राशि राज्य सरकार द्वारा दी जाएगी। झारखंड शिक्षा परियोजना के निदेशक किरण कुमारी पासी ने इस संबंध में सभी डीईओ को पत्र भेजा है। बता दें, राज्य सरकार शैक्षणिक सत्र 2021-22 से छात्रों को किताब देने का निर्णय लिया था। न्यू ईयर पर पैदल और साइकिल प्रतियोगिता कराए रजिस्ट्रेशन। केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय ने intercity freedom to work and cycle company की शुरुआत की है। इसमें राजधानी के लोग भी हिस्सा ले सकते हैं। बता दें, 1 जनवरी से 26 जनवरी के बीच होने वाली इस प्रतियोगिता में राजधानी के लोग हिस्सा ले सकते हैं। स्मार्ट शहरों के नागरिकों के लिए शुरू की गई इस प्रतियोगिता के लिए रांची स्मार्ट सिटी कॉरपोरेशन मंत्रालय द्वारा जारी लिंक पर क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इसमें पैदल चलने की भी प्रतियोगिता है। जो लोग प्रतिदिन टहलते हैं या साइकिलिंग करते हैं वह लोग रजिस्ट्रेशन कराएँ। बता दें, इस प्रतियोगिता के तहत पैदल करते समय या साइकिलिंग के वक्त मोबाइल का इंटरनेट, ब्लूटूथ और जीपीएस ऑन रखना होगा। इससे उनके टहलने और साइकिलिंग के वक्त तय की गई दूरी को रिकॉर्ड किया जाएगा। इस प्रतियोगिता के लिए रजिस्ट्रेशन कराने वाले सभी नागरिकों द्वारा तय की गई दूरी का हिसाब किताब दिल्ली में बैठी मंत्रालय की टीम ऐप और सॉफ्टवेयर के जरिए रखेगी।
जंगली हाथियों ने गन्ने की फसल किया बर्बाद। लापुंग प्रखंड क्षेत्र में 28 हाथियों के झुंड पहुँच जाने से ग्रामीणों एवं किसानों के लिए परेशानी का सबब बना रहा। बता दें, जंगली हाथियों के झुंड कल दिन भर चंपाडीह टोंगरी में डेरा जमाए रहा और देर शाम टोंगरी से नीचे उतर कर जाने के क्रम में बुधवार की रात उनीकेल गाँव के कई किसानों के खेतों में लगे गन्ना और मटर की फसलों को जमकर रौंदा और खाकर बर्बाद कर दिया। 31 दिसंबर को एचईसी परिसर में थाली बजाओ कार्यक्रम। एचईसी के कर्मी बकाया वेतन की मांग को लेकर एचईसी मुख्यालय का घेराव किया। बता दें, इस संबंध में एचईसी में पिछले 30 दिनों से कर्मी टूल डाउन स्ट्राइक पर हैं। बता दें 31 दिसंबर को पूरे एचईसी परिसर में थाली बजाओ कार्यक्रम होगा। इस दौरान पूर्व केंद्रीय मंत्री शुभकांत सहाय मौजूद रहेंगे। घेराव को लेकर पुलिस प्रशासन की ओर से कड़ी व्यवस्था की गई है। साथ ही एचईसी प्रबंधन की ओर से पहले ही कर्मियों को काम पर लौटने की अपील जारी की जा चुकी है। धनबाद में नए साल की पार्टी और पिकनिक पर 144 लागू। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन के खतरे को देखते हुए देश दुनिया चिंतित है। जिस तरह से कोरोना संक्रमित मरीज मिल रहे हैं, उससे नए साल के जनवरी से फरवरी के मध्य कोरोना की तीसरी लहर उठने की चेतावनी विशेषज्ञ दे रहे हैं। बता दें, इसे देखते हुए झारखंड में भी ओमिक्रोन के मद्देनजर गाइडलाइन जारी है। नए साल पर होने वाली पार्टियों में भीड़ रहती है। पिकनिक स्पॉटों पर हजारों की संख्या में लोग जुटते हैं। ऐसे में कोरोना संक्रमण के फैलने की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता। बता दें, इसे देखते हुए धनबाद जिला प्रशासन ने भी कदम उठाया है। एसडीएम प्रेम कुमार तिवारी ने होटलों, क्लबों और पिकनिक स्पॉटों पर आज मध्य रात्रि से 2 जनवरी के मध्य रात्रि तक 144 लागू करने का आदेश जारी किया है। पेट्रोल पर राहत का मध्य वर्ग के लोगों को नहीं मिलेगा लाभ, मेयर आशा लकड़ा। मेयर आशा लकड़ा ने कहा कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पेट्रोल पर पच्चीस रुपये प्रति लीटर सब्सिडी देने की घोषणा झूठ के पुलिंदे से कम नहीं है। मेयर ने कहा कि मध्यम वर्ग के लोगों को इससे कोई लाभ नहीं मिला। इस प्रक्रिया के तहत राशन कार्डधारियों के साथ धोखाधड़ी किए जाने की प्रबल संभावना है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की यह घोषणा सिर्फ और सिर्फ वोट बैंक की राजनीति है। धन्यवाद। वैसे पेट्रोल डीजल पर पच्चीस रुपये प्रति लीटर सब्सिडी से लोगों को कितना लाभ पहुंचेगा, हमें आप अपनी राय अवश्य दें। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें।